मेरा नाम दुरुगेश सोलंकी है और मैं नौन मुसल्मान से हूँ मेरा सरनेम सोलंकी और रुखी समाज जो भंगी समाज कहता है वही समाज से हूँ और मेरे छोटे दो भाई मुसल्मान बन गये है और मैं सबसे बड़ा हूँ घर में तो मैं अब मुसल्मान बनना चाहता हूँ उन लोगों ने मुझे समझाया है कि किस तरह से मुसलिम है और क्या है मुसल्मान बोले तो दैशेदवादी मुसल्मान नहीं है मेरा सवाल यह है कि आप मुझे कलमा पढ़ने से मैं मुसल्मान पका किस तरह से बन जाओ बाई साब आपने कहा कि आपके दो छोटे भाई ने इसलाम कबूल किया अलहम्दलिल्ला हम को गुगाईट करते आप कहते कि आप मुसल्मान बनना चाहते और किस तरीके से मुसल्मान बन सकते है पहले हमें यह जानना चाहता हूँ आप पे किसी ने जबर्दस्ती तो नहीं की नहीं नहीं सर नहीं जबर्दस्ती की माशाला और अगर आप कहते देशदगर मुसल्मान देशादगर मुसल्मान जिसी चीज ही नहीं है हॉट कोल्ड हॉट कोल्ड ही नहीं तो हॉट होता है ये कोल्ड होता है तो देशादगर मुसल्मान चीज ही नहीं है अगर वो देशादगर तो मुसल्मान हो ही नहीं सकता है अगर मुसल्मान तो देश्यतगर्द नहीं हो सकता है दोनों साथ में मुम्किन ही नहीं है तो आप मुझे बोलेंगे देश्यतगर्द मुसल्मान बनाओ तो मैं बोलूगा मैं तो नहीं बना सकता हूँ मैं पक्ता मुसल्मान बनना चाहता हूँ और धैशत गर्दी के बारे में परसू मेरी तक्रीर है क्या अतंगवाद मुसल्मान की विरासत है वो परसू तक्रीर करता हूँ लेकिन मुसल्मान मनना बहुत आसान है आपको कोई बाकी मदब में कोई डूपकी लेनी की जरुवत नहीं ना कोई धागा बाने की जरुवत है सिर्फ आप अपने जबान से कबूल करेंगे कि भगवान एक है खुदा एक है और उसके सिवा कोई नहीं है और आखरी परिगर मुसल्मान में आप मुस्लिब बन सकते और अगर आप इस बात को मानते है तो मैं अर्बी में धोरा होंगा और आप भी धोराएए आप बाईसा मानते हैं भगवान एक है आप मानते हैं के खुदा एक है माशालाए आप मानते हैं के आखरी परिगर मुसल्मान में यह दो चीज़ ज़रूरी है आपने टोपी पेना अच्छी बात है टोपी पेना फर्द है मैं भी पेना हूं माशालाए पेने अच्छी बात है लेकि मुसल्मान को टोपी पेना फर्द है लेकिन अगर आप दिखाना चाते है मुसल्मान है ज्यता मैंधि गाना चाहता हूं तो अच्छी बात है माशा आलाह लेकिन वह तो तौछ भी न इस्लम का मैं अर्भी में काऊंगा और आप दराए यह जो अश्रओ आलाह अश्दु अलाह इलाह इललाह वच्छदु अश्दु अश्दु अन्ना मुहम्मधन मौम झालूँ